तो भाइयों अभी आपने यहाँ पर इसका टेस्टिंग देखा, टेस्टिंग कितना ज़्यादा अच्छा था। तो आप अब इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और आज मैं आपको बताऊंगा कि इसे कैसे बना सकते हैं, यानी कि ये चेसर लाइट किस तरीके से बना सकते हैं, कैसा कनेक्शन रहेगा, क्या क्या कंपोनेंट की जरूरत पड़ेगा। और दिवाली आ रही है तो दिवाली के लिए मुझे आपके लिए प्रोजेक्ट बनाना ही था। तो चलो इस वीडियो को तुरंत से स्टार्ट करते हैं। अब इस चेसर लाइट को बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर NE555 number का एक IC लेना होगा, जो आपको मार्केट पर इजीली मिल जाएगा। नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर ले लेना, मैं आपको लिंक नीचे प्रोवाइड करवा दे रहा हूँ। अब देखो इस पर टोटल हमारे आठ पिन आते हैं। यहाँ से देखो इस साइड से आपका चालू होगा और यहाँ से आपका खत्म हो जाएगा। अब चलो इसका कनेक्शन करते हैं और इसके बाद आगे का कनेक्शन भी आपको मैं पूरा समझाऊंगा, तो बिना वीडियो को स्किप किए लास्ट तक देखना। और हाँ, टेलीग्राम को जरूर से ज्वाइन कर लेना, क्योंकि इसका सर्किट डायग्राम वहाँ पर अवेलेबल कराऊंगा। वैसे वीडियो के कहीं भी पार्ट पर मैं आपको डायग्राम दिखा सकता हूँ, तो चैनल को लास्ट तक देखना,
क्या बोला तूने?
Sorry sorry sorry.
Video को लास्ट तक देखना। अब आपको यहाँ पर पिन नंबर दो और पिन नंबर छः इन दोनों को आपस में इस तरीके से सोल्डर करना है। तो मैंने इसे कर लिया है। अब हमें यहाँ पर पिन नंबर चार और पिन नंबर आठ को एक साथ सोल्डर करना है। और हाँ, आप यहाँ पर एक बार ध्यान रखना कि दोनों वायर जो है वो आपस में शॉर्ट नहीं होने चाहिए, जिसके लिए मैं आपके इतने सामने से आपको रिकॉर्डिंग दिखा रहा हूँ। पिन नंबर दो छः एक साथ और चार और आठ एक साथ। अब इस पर हमें लगाना होगा एक कैपेसिटर, और कैपेसिटर का वैल्यू क्या होगा वो मैं आपको यहाँ पर साफ साफ बता दे रहा हूँ। यहाँ पर जो वैल्यू लेना है वो है पच्चीस वोल्ट और सैंतालीस सौ यू एफ कैपेसिटर का, माइक्रोफैराड भी काफ़ी लोग बोल देते हैं। तो अब इसका पिन नंबर जो वन है और टू है, यानी कि इस कैपेसिटर का पॉजिटिव और नेगेटिव है, उसे हमें पिन नंबर वन और दो के साथ सोल्डर करना है। अब नेगेटिव वाला पॉइंट जो आपका रहेगा वो आपको यहाँ पर होना चाहिए, क्योंकि पिन नंबर वन हमारा नेगेटिव होगा और दो नंबर पिन हमारा पॉजिटिव होगा। तो चलो इसे यहाँ पर सोल्डर कर देते हैं। अब इसे भी कनेक्ट कर लेने के बाद अभी देखो यहाँ पर हमें पोटेंशियोमीटर या सीधा बात समझे तो प्रीसेट का यूज कर सकते हैं, और उसे कनेक्शन कहाँ पर करना होता है ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, क्योंकि मुझे भी नहीं पता है कि अभी इस पर पोटेंशियोमीटर काम करेगा या नहीं करेगा। प्रीसेट से तो आसानी से काम कर जाता है, क्योंकि मैंने पहले भी यूज किया हुआ है, तो मैं आपको बता पाऊंगा। अब चलो फिलहाल इसे रखते हैं साइड पर। अब हमें काम करना होगा हमारे दूसरे सर्किट के साथ, जो है हमारा CD4017 IC। और इस पर अगर देखो तो यहाँ पर टोटल आपको सोलह पिन देखने को मिल जाएंगे, आठ इधर मिल जाएंगे और आठ इधर मिल जाएंगे। सेम इसका भी होता है। अब इसे समझाने का मैं थोड़ा सा आपको क्लियरली समझा देता हूँ। ये जो आप कट देख रहे हो और ये जो डॉट आप देख रहे हो, इससे आप फिर समझ सकते हो कि पिन नंबर वन यहाँ से चालू होता है, और कभी भी ऐसा नहीं होगा जैसे कि यहाँ पर आठ नंबर पिन है तो नौ आपको ऊपर से चालू होगा, ऐसा कभी भी नहीं होगा। एक यहाँ पर है आठ यहाँ पर है, तो नौ आपका यहाँ से ही चालू होगा और यहाँ पर लास्ट में खत्म हो जाएगा। तो ये आपको थोड़ा मेजरमेंट जो है वो आपको थोड़ा रखना पड़ेगा, आपको दिमाग में थोड़ा रखना पड़ेगा, तभी आप इसका कनेक्शन कर पाओगे। अब चलो इसका जो कनेक्शन है वो काफ़ी ईजी है, इस पर भी कुछ शॉर्टेज करने हैं जो आपको अभी बताऊंगा मैं। अभी मैंने इसका कनेक्शन किया हुआ है जो मैं आपको अब बता देता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले देखो मैं पीछे कर रहा हूँ और इतना जान लो कि आप जो पिन नंबर वन है वो आपको इस साइड पर है और पिन नंबर सोलह हमारा इस साइड पर है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर करना क्या है, आपको पिन नंबर आठ, पिन नंबर आपका हो गया तेरह और पिन नंबर आपका पंद्रह, ये तीनों एक साथ शॉर्ट होंगे। और यहाँ पर मैं पतले वाले वायर का यूज किया हूँ, मोटे वाले वायर इस पर नहीं लगाना है, वो triple five N E I C पर ही यूज कर सकते हो। इस पर अगर यूज करोगे तो ये आई सी काफ़ी तेज़ गर्म होगा और ये ख़राब भी हो सकता है। अब यहाँ पर इतना कनेक्शन आपको शॉर्टेज पे करना है। अब इसका आगे का काम होता है हमारे N E triple five I C के साथ, क्योंकि आप दोनों में थोड़ा डिफरेंस आपको बता देता हूँ। दोनों में एक काम है जो आपको समझना जरूरी है, वो क्या है कि अगर सिर्फ और सिर्फ आप अभी इसको यूज करोगे तो इस टाइम पर आपका जो इसका आउटपुट जो निकलेगा वो पिन नंबर हमारा तीन से निकलता है, यानी पिन नंबर तीन हमारा पॉजिटिव रहता है और नेगेटिव तो आप नॉर्मली आप यहीं से ले सकते हो जहाँ पर आपको बैटरी का पावर सप्लाई दोगे, यानी कि इस जगह पर, तो नेगेटिव यहाँ से ले सकते हो और पॉजिटिव आप इस जगह से ले सकते हो। ये सिर्फ और सिर्फ ट्रिपल फाइव आई सी का काम है। अब आप जैसे कि इस पर एलईडी को लगाओगे तो ये सिर्फ ब्लिंकिंग करेगा, उसी को ये दोहराता है, यानी कि जो ब्लिंकिंग इस पर करना होगा उस वाले ब्लिंकिंग को अब ये इस पर ट्रांसफर कर देता है, और जिस तरीके से ये चेसर की तरह काम करता है, यानी कि एक के बाद दूसरा जलेगा, दूसरे के बाद तीसरा जलेगा, तो ये फंक्शन करता है हमारा सी डी चालीस सत्रह आई सी। अब इसके पिन आउट्स अलग अलग नंबर पर है और सबसे पहले समझे तो यहाँ पर डाटा जो एंट्री इसका आएगा वो किस जगह से आता है, तो ये मैं आपको आसानी से समझा देता हूँ। पिन नंबर जो चौदह रहेगा यानी फोर्टीन पिन रहेगा, उस वाले को हमें N E triple five I C का जो पिन नंबर तीन है इसके साथ पे हमें सोल्डर करना होता है। ये क्यों? क्योंकि जो डाटा जो रहेगा वो आप इससे एंट्री कर दोगे, यानी पिन नंबर चौदह से और पिन नंबर तीन से डाटा ट्रांसफ़र करोगे, तब ये जा करके ये काम करेगा। और आगे का भी कनेक्शन मैं बताऊंगा, लेकिन उससे पहले क्या करते हैं कि पिन नंबर तीन और पिन नंबर चौदह को एक साथ शॉर्टेज करते हैं, ये भी हो जाता है कनेक्ट। अब इसके आगे का कनेक्शन हमारा क्या है कि जो हमारा N E triple five I C का जो पिन नंबर एट है, यानी कि ये वाला जो पिन है, इसे हमें कनेक्ट कर देना होगा चालीस सत्रह आई सी के पिन नंबर सोलह पे, क्योंकि हमारा सी डी चालीस सत्रह आई सी जो है इसका eighteen number sorry sixteen number pin positive है और N E triple five I C का पिन नंबर एट हमारा पॉजिटिव है, ठीक है। तो इन दोनों को हमें आपस में शॉर्ट करना है, ये भी कनेक्ट हो जाता है। अब क्या करना है, अब हमें यहाँ पर जो हमारा N E triple five I C का पिन नंबर वन रहेगा, यानी जो कैपेसिटर का नेगेटिव होगा, और हमारा सी डी चालीस सत्रह आई सी का पिन नंबर आठ रहेगा, यानी कि देखो मैं आपको क्लियरली समझाता हूँ जिससे आप आसानी से समझ पाओगे। देखो पिन नंबर हमारा आठ, तेरह और पंद्रह एक साथ शॉर्ट था, तो क्या करेंगे यहाँ पर पिन नंबर वन यानी कि N A triple five I C का पिन नंबर वन और इस वाले को पॉइंट का आप आठ मान लो या तेरह या पंद्रह, किसी पर भी आप इसको डायरेक्ट सोल्डर कर सकते हो, क्योंकि हमारा ये वाला आईसी जो है सी डी चालीस सत्रह आई सी, इस पर नेगेटिव पॉइंट आप इन तीनों में से किसी पर भी दे सकते हो, लेकिन हाँ इस वाले पॉइंट पर सिर्फ कैपेसिटर के नेगेटिव पर ही दे देना है, ठीक है। तो चलो पिन नंबर वन और पिन नंबर मैं यहाँ पर पंद्रह के साथ सोल्डर कर दे रहा हूँ। तो अब जा करके इसका जो पूरा कनेक्शन है वो कंप्लीट हो गया है। तो चलो अब मैं आपको इसका पहले डायग्राम दिखा देता हूँ और उसके बाद अब इसके आगे का कनेक्शन करेंगे, यानी जो हमारा आउटपुट रहेगा उसके बारे में समझेंगे। ये देखो, यह है इसका नॉर्मल सा सर्किट डायग्राम और इस डायग्राम पर मैंने आपको हर चीज़ बता दी है डिटेल से, जैसे कि ट्रिपल फाइव आई सी पर कितना हमारा पिन आउट है, कैसा कनेक्शन है, सी डी चालीस सत्रह पर हमारा कैसा कनेक्शन है वो आप लोग देख सकते हो। अब यहाँ पर मैं दो चीज़ें आपके आपको जो है वो इंपॉर्टेंट बताने वाला हूँ, वो क्या है वो आप लोग ध्यान से समझना, ना समझ में आए तो नीचे कमेंट कर देना। देखो, और हाँ, अगर आप फेसबुक पेज पर देख रहे हो तो प्लीज़ आप नीचे कमेंट कर देना, या आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, और या आप हमारे चैनल को विजिट कर सकते हो, वहाँ से भी आपको कनेक्शन साफ साफ पता चल जाएंगे। अभी क्या करना है वो आपको ध्यान से समझना है। यहाँ पर जो हमारा कैपेसिटर है, इस वाले कैपेसिटर का बात कर रहा हूँ, N A triple five I C पर जो मैंने लगाया है, इस वाले कैपेसिटर का जो माइनस पॉइंट होगा ना वो हमारा इनपुट माइनस चलता है। अब बात करते हैं पॉजिटिव पर, तो पिन नंबर हमारा आठ और पिन नंबर जो सोलह था उसे मैंने एक साथ शॉर्टेज किया था, ये हमारा इनपुट पॉजिटिव है। आप लोग यहाँ पर थोड़ा देख रहे हो कि यहाँ पर भी एक माइनस लिखा हुआ जो कि आउटपुट का है, लेकिन ये भी हमारा इस वाले कैपेसिटर पर ही कनेक्ट है। ऐसा क्यों? क्योंकि हम जो इस चेसर को बनाते हैं ना, चेसर के ऊपर क्या होता है कि हम सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव, आप डायरेक्ट जो बैटरी यूज करें तो बैटरी से ले लोगे, अगर पावर सप्लाई यूज कर रहे हो, एडेप्टर यूज कर रहे हो तो वहाँ से आप नेगेटिव ले लोगे, लेकिन जो पॉजिटिव आउटपुट निकलेगा वो आपको यहाँ से लेना है सी डी चालीस सत्रह आई सी से। अभी देखो आपको थोड़ा ध्यान से समझने को मिलेगा, जो हमारा पिन नंबर वन है उस पर आउटपुट फाइव निकल रहा है, पिन नंबर दो पर आउटपुट वन है, तीन पर आउटपुट जीरो है। कुछ समझ में आया? नहीं समझ में आया तो चलो मैं क्लियर करके बताता हूँ। देखो आप सीधा समझो, जो पिन नंबर तीन है वो आउटपुट जीरो है यानी एलईडी नंबर वन है, पिन नंबर दो हमारा आउटपुट टू है यानी एलईडी नंबर दो है। अब पिन नंबर तीन, पिन नंबर तीन पर देखो तो यहाँ पर तो मैंने पहले बता दिया। पिन नंबर सेवन देखो, ये हमारा आउटपुट थ्री है यानी एलईडी नंबर थ्री। तो बस सीधा समझो जहाँ पर आपको आउटपुट जीरो, आउटपुट वन और आउटपुट थ्री दिख रहा है, ये सीरियल नंबर है और इस वाले के हिसाब से आपको एलईडी को सेट करना पड़ेगा। कुछ आउटपुट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, कुछ आउटपुट आपको इस साइड पर देखने को मिल जाएंगे। लेकिन अभी भी एक काम बाकी जो आपको इस पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो आपको करना ही पड़ेगा, तो वो मैंने शायद आपको बताया ही नहीं है ना अभी। चलो मैं आपको क्लियरली से बता देता हूँ। देखो जब आप यहाँ पर आउटपुट करेंगे तो आउटपुट क्या, क्या होगा कि हमारा पॉजिटिव आउटपुट निकलने वाला है।
और नेगेटिव हमारा रह जाता है नॉर्मली कॉमन। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम डायोड का यूज कर सकते हैं और ये इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो वायर है वो काफ़ी सामने सामने है, तो आपस में हो सकता है कि ये शॉर्टेज करेगा तो ये ऐसे ही ख़राब हो जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पर एक डायोड का सिंपल सा यूज कर लोगे ना, तो डायोड से क्या होगा कि आपकी एलईडी अगर ख़राब होती है तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बाकी एलईडी सभी ग्लो करेंगे वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से। अब इसका जो नंबर है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, इसका नंबर है one N four double zero seven diode और ये आपको मार्केट पर भी मिल जाएगा पचास पैसे के करीब या एक रुपये में मिल जाएगा। और नहीं आपको खरीदना है तो टेंशन मत लो, आपका भाई है यानी मैं हूँ, आपको मैं बताऊंगा क्लियरली से। आप इसे नॉर्मल चार्जर से भी निकाल सकते हो, जो आपके पास एडेप्टर चार्जर होगा या किसी तरह का भी सर्किट होगा ना, उन सभी पर आपको आसानी से देखने को मिल जाएगा। तो ये डायोड को आसानी से निकाल पाओगे और यूज भी कर पाओगे। हमारे जितने भी आउटपुट हो गए उन सभी आउटपुट पर हमें एक एक डायोड को लगाना है। अब डायोड को लगाना कैसे है, तो यहाँ पर देखो एक साइड आपको सिल्वर का कलर दिखेगा और एक साइड नॉर्मली ब्लैक दिखेगा। तो जो ब्लैक साइड होगा वो हमारा आईसी पर कनेक्ट हो जाएगा। यानी कि एक बात मानते हैं कि अगर ये हमारा कनेक्शन रहेगा यानी कि आउटपुट पिन है, तो हमें इस वाले आउटपुट पिन पर यहाँ पर एक डायोड को इसे सोल्डर कर देना है। ठीक है, चलो मैं सभी में कर लेता हूँ और उसके बाद एक एलईडी को भी बनाएंगे, यानी चेसर की तरह रनिंग वाला बनाएंगे और उससे भी टेस्ट करके देखेंगे उसके साथ ये किस तरीके से काम करता है। और अभी मैंने ना ही तो यहाँ पर प्रीसेट लगाया है ना पोटेंशियोमीटर लगाया है, तो ये भी मैं आगे अभी लगा करके बताऊंगा। अब सारे डायोड को कुछ इस तरीके से मैंने लगा दिया, जहाँ पर जो हमारा आउटपुट रहेगा उस जगह पर इसका पूरा कनेक्शन करना है। अब इस पर एलईडी लगाना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले मैंने क्या किया, यहाँ पर वायर को मैंने कनेक्ट कर दिया है, जो कि अगर यहाँ पर देखो तो पिन नंबर जो हमारा छः, सात और आठ नंबर है, इन तीनों पर मैंने वायर को सोल्डर किया हुआ है। आठ नंबर पिन पर देखो तो आपको ऑरेंज कलर का वायर दिखेगा और आपको सात नंबर वाले पिन पर ब्लैक दिखेगा और सिक्स वाले पर आपको रेड कलर का वायर दिखेगा। और इसे मैंने अभी कनेक्ट किया है पोटेंशियोमीटर के साथ, और पोटेंशियोमीटर का भी कनेक्शन देखो कुछ इस तरीके से आपको करना है, यानी कि इस वाले पोटेंशियोमीटर का पहला पिन और दूसरे वाले पोटेंशियोमीटर का तीसरा पिन एक साथ सोल्ड करना है और उसे कनेक्ट करना होगा इस वाले वायर से, यानी कि हमारा जो पिन नंबर सेवन था उसके साथ कनेक्ट करना है। आठ नंबर पिन पर आपको कनेक्ट कर देना होगा पोटेंशियोमीटर का मिडिल वाला पिन, ठीक है। और लास्ट जो पिन नंबर सिक्स जो रहेगा उस पर हमें रेड वाला वायर कनेक्ट करना है, यानी कि इस वाले पोटेंशियोमीटर का मिडिल पर। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो इसका कनेक्शन करने के लिए, अब वरना आपको आगे में प्रॉब्लम देगा। और मैं आपको बता भी देता हूँ साथ में प्रीसेट का कनेक्शन कैसे करना है। देखो सेम कनेक्शन रहेगा, जैसे प्रीसेट पर देखो आपको कुछ इस तरीके से रखना है और पीछे की तरफ रखोगे तो देखो ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट आपको एक साथ सोल्डर कर देना है और ये दोनों पॉइंट को एक साथ सोल्डर करना है और बीच वाले को एक साथ करना है। और यहाँ से टोटल तीन वायर निकलेगा, तो इन तीनों वायर को जैसे मैंने यहाँ पर लगाया तो कुछ इस तरीके से ये लग जाएगा। तो चलो अब हमें एलईडी को भी बनाना पड़ेगा। तो एलईडी का काम जो है वो भी मैंने आधा कंप्लीट किया हुआ है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो ये जो एलईडी यहाँ पर मैंने यूज किया है ये दस एलईडी है और सभी एलईडी के नेगेटिव पॉइंट मैंने एक साथ शॉर्ट कर दिया है। अब क्या करेंगे, यहाँ पर हमें एक एक वायर को कनेक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद नंबर वाइज हमें सारे डायोड पर लगा देना पड़ेगा। अगर आपने डायग्राम को देखा है तो ठीक है, नहीं देखे हो तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, डायग्राम वहाँ पर मिल जाएगा, क्योंकि अगर आप वीडियो को स्किप किए हो तो आपको पता नहीं होगा। वैसे मैंने इसे बता दिया है तो आप फिर से भी वीडियो को देख सकते हो या टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, जाओ चेकआउट कर लो। चलो इस पर एक एक वायर कनेक्ट करते हैं और इस पर कनेक्ट करते हैं। तो अब आप लोग देखो कि इसका जो पूरा कनेक्शन है वो मैंने कर लिया और यहाँ पर मैं इसे ऑपरेट करने के लिए 3.7 वोल्ट और 3000 एम एच का बैटरी यूज करने वाला हूँ। और अभी मैं पोटेंशियोमीटर से चेक करने वाला हूँ, अगर ये अच्छी तरह से काम करता है तो पोटेंशियोमीटर मैं आपके लिए रिकमेंड कर दूंगा। वैसे मैंने आपको प्रीसेट का तो यूज बता ही दिया, आप प्रीसेट का भी यूज कर सकते हो, बस कनेक्शन सेम ही रहेगा, बस आपको चेंज करना होगा। चलो सबसे पहले इस पर 3.7 वोल्ट दे देते हैं। और आपका शायद कमेंट हो सकता है भाई आ, हम इसे लास्ट कितने वोल्टेज तक इसे ऑपरेट कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर 3.7 वोल्ट से लेकर के 9 वोल्ट तक इनपुट दोगे तो आपका आईसी जो होगा वो काम अच्छे तरीके से करेगा। अब आप बोलोगे भाई लाइट तो हमारी फ्यूज हो जाएगी, तो आप क्या करना है, जैसे यहाँ पर मैंने ग्राउंड पर ब्लैक वाला वायर को कनेक्ट किया है जो हमारे डायरेक्ट 3.7 वोल्ट से आया हुआ है, तो यहाँ पर आप एक रेजिस्टेंस का यूज कर सकते हो जिससे एलईडी जो है वो फूकने से बच जाएगा, यानी ख़राब होने से बच जाएगा। और आप इसे 9 वोल्ट भी दोगे तो आपकी एलईडी कितनी वोल्टेज पर चलती है, वह 3 वोल्ट पर चले या 5 वोल्ट पर चले, वो ख़राब नहीं होगा। तो चलो यहाँ पर सबसे पहले ग्राउंड को ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर देते हैं, क्योंकि मैंने पॉजिटिव का तो पहले से लगा दिया है। और जैसे मैं इसे कनेक्ट करता हूँ आप यहाँ पर देखो जो एलईडी है वो कुछ इस तरीके से ग्लो करता है। अब मैं यहाँ पर कुछ सामान रखता हूँ जिससे आपको जो इसका रिफ्लेक्टर है वो आपको क्लियरलेस से दिखे। इस जगह पर मैंने प्लाई लगा दिया है और देखो यहाँ पर कंटिन्यू अगर देखा जाए तो यहाँ पर कलर जो है वो चेंज हो रहा है, यानी कलर ने ये धीरे धीरे ये आगे की तरफ बढ़ता जाएगा। अगर ये थोड़ी देर और रुकते हैं तो आप लोगों को मैं यहाँ पर दिखा सकता हूँ, रुको बस एक स्टेप इसका पार होगा। ये देखो, क्योंकि अभी मैंने यहाँ पर पोटेंशियोमीटर से बिल्कुल भी टच नहीं किया है, इसे कोई इफेक्ट मैंने नहीं डाला है। तो अब मैं यहाँ पर पोटेंशियोमीटर को ऊपर उठा रहा हूँ जिससे आपको इसे कंट्रोल करके दिखा सकूँ। तो देखो आप इसका काम जो है वो स्पीड या कम कर सकते हो और इससे भी आप जो रनिंग टाइम है वो आप कर सकते हो। तो चलो सबसे पहले मैं इस वाले को यहाँ से बढ़ा रहा हूँ और आप देखो वहाँ पर इफेक्ट आपको साइड में दिखने को मिल जाएगा, स्पीड होगा क्या होगा वो आपको इस जगह पर देखने को मिलेगा। अभी सबसे पहले इसे यहाँ से रोटेट करते हैं। यहाँ पर देखो मैंने इसे फुल कर दिया पर कोई भी इफेक्ट नहीं हो रहा है। अब दूसरे वाले को इसे भी करना पड़ेगा इससे, क्योंकि ये पूरा कंट्रोल होगा, दोनों जब एक साथ मैचिंग करना होगा आपको उस टाइम पर ये काफ़ी अच्छा इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। अभी मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, ये देखो अभी मैंने यहाँ पर सेट किया है तो रनिंग स्पीड जो है वो काम करने लगा है। क्यों? क्योंकि पोटेंशियोमीटर जो हमारा है वो एक लेफ्ट साइड से काम करता है और दूसरा राइट साइड से ही काम करता है। लेकिन अगर प्रीसेट का यूज करोगे तो उस पर आपको थोड़ा ज़्यादा ईजी हो जाएगा। वैसे आप इस अभी भी इसका इफेक्ट जो है वो देख सकते हो, आप इसे स्पीड या जो स्लो है वो आप कर सकते हो। जैसे मैं अभी आपको स्लो करके दिखा रहा हूँ तो इससे ये स्लो हो जाएगा इस वाले पोटेंशियोमीटर से। देखो ये मैं धीरे धीरे रोटेट कर रहा हूँ तो यहाँ पर आपको जो इफेक्ट है वो भी स्लो होता हुआ दिखाई देगा। तो आपको कुछ इस तरीके से मज़ा तो नहीं आ रहा। चलो मैं लाइट्स को ऑफ कर देता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ इसे टेस्ट करके कि इसका जो लाइट इफेक्ट है वो कितना अमेजिंग है।
अभी मैंने लाइट्स को ऑफ किया हुआ है, आप इस वाले लाइट को भी ऑफ कर देता हूँ, कैमरे का जो लाइट है। ये देखो अब पूरा लाइट ऑफ हो चुका है। अब आपको पोटेंशियोमीटर नहीं दिखेगा, हाँ, लेकिन आपको जो इसका इफेक्ट है वो अब आपको देखने को मिल जाएगा। चलो अब मैं यहाँ पोटेंशियोमीटर से धीरे धीरे मैं कंट्रोल करूँगा और आप इसका जो इफेक्ट है वो आप लोग देखो।
For another time. For another time.
तो अब मैंने आपको इसका पूरा जो इफेक्ट है वो मैंने आपको दिखा दिया। आप इसे कंट्रोल भी यहीं से कर सकते हो, जितना आपको एक एलईडी ग्लो करवाना है तो उसके हिसाब से सेट कर सकते हो। अगर आपको इसे थोड़ा भी और स्लो चलवाना है तो आप इस वाले पोटेंशियोमीटर का यूज कर सकते हो, इससे ये और भी काफ़ी ज़्यादा स्लो हो जाएगा। और अगर आपको इसे रनिंग में चलाना है यानी काफ़ी स्पीड में चलाना है तो इसे आप पूरा टर्न कर दो और आपको इसे थोड़ा सा धीरे धीरे आपको इसे बढ़ाना पड़ेगा। जैसे जैसे बढ़ाओगे स्पीड जो है वो बढ़ने लगेगा और कम करोगे तो ये कम भी होता जाएगा। तो कुछ इस तरीके से चेसर लाइट आप बना सकते हो, Chaser Circuit बना सकते हो। अभी मैंने इस पर 10 एलईडी लगाया है, आप चाहो यहाँ पर 20, 30, 40, 50 जितने लगाना चाहते हो लगा सकते हो। बस आप पावर सप्लाई थोड़ा एम्पियर बढ़ा देना, लेकिन वोल्टेज जो रहेगा वो 3.7 वोल्ट से लेकर के 9 वोल्ट तक ही होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आगे भी काफ़ी सारे वीडियोस आने बाकी है दिवाली के, तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना, ठीक है। चलो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।